नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे हरे मटर के अप्पे, क्योंकि आजकल ताज़े ताज़े मटर आ रहे हैं और मटर में मिठास भी बहुत अच्छा आ रहा है, तो इस समय बहुत ही टेस्टी ये बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसको हमने किस तरह से बनाया है। रेसिपी पसंद आएगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। अब इसको बनाने के लिए हमने देखिए सूजी ले लिया है और उसमें हमने डाल दिया है दही। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना हो उस हिसाब से ले सकते हैं, कोई इसका ख़ास मेजरमेंट नहीं है। तो अब हम दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहे हैं और उसके बाद हम आवश्यकता अनुसार इसमें पानी यूज करेंगे। तो हमने अभी थोड़ा पानी डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालें, एक साथ डालने से बैटर हो सकता है गीला हो जाए, तो जितनी आवश्यकता हो उतना ही डालें। तो हमने एक कटोरी इसमें पानी डाल दिया आधा आधा करके और अब इसको हम ढक के रख देंगे करीब 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि सूजी हमारी अच्छी तरह से फूल जाए और तब तक हम और तैयारियां कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने देखिए गाजर, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज और हरी धनिया, इन सबको हमने बारीक बारीक काट लिया है और प्या जो गाजर है उसको हमने कद्दूकस कर लिया है। इधर कुछ मसाले हैं जिसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च है और हरी मटर है। क्योंकि हम मटर के अप्पे बना रहे हैं तो हरी मटर इसमें बहुत ज़रूरी है। अब इन सबको मिक्सर जार में डाल के और उसके बाद इसको एक फाइन पेस्ट हम तैयार करेंगे। तो हमने अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और हरी धनिया और मटर, इन सबको हम जार में डालेंगे और अच्छी तरह से इसको हम थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे ताकि हमारा पेस्ट बहुत ही अच्छा सा बने। क्योंकि दरदरा ज़्यादा रहेगा तो फिर इसमें मिक्स नहीं होगा, इसलिए आप इसका फाइन पेस्ट ही तैयार करें। तो अभी देखिए हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इधर हमने जो सूजी भिगो के रखी थी उसको देखिए ये फूल चुका है अच्छी तरह से और सारा पानी सोख लिया है। अब इसमें हम मटर को डाल देंगे और जब हमको पानी की आवश्यकता होगी तो जार को हम धुल के और इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम इन सबको मिक्स कर देते हैं ताकि आपस में ये मटर और सूजी हमारा मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। तो अभी देखिए हमने इसको मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें सब्जियां डालेंगे जो हमने कट करके रखी है। तो हमने प्याज डाल दिया, शिमला और गाजर डाल दिया, शिमला मिर्च डाल दिया है, टमाटर डाल देंगे, हरी धनिया डाल देंगे। ये हमने ज़्यादा कट करके रखा है इसलिए थोड़ा-थोड़ा हमने बचा लिया है और उसको हम मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें अभी हमको पानी की ज़रूरत महसूस हो रही है तो हम जो जार है मटर वाला उसको धुल के इसमें डाल देंगे ताकि हमारा ज़रा सा भी मटर वेस्ट ना हो। अब इसमें हमने डाल दिया है और इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए इसके लिए, तो इसलिए हमने इसमें पानी थोड़ा सा ऐड किया है। अब इसमें आवश्यकता अनुसार नमक डाल दें आप जितना आपको खाना हो, और इसमें हमने हाफ टी स्पून मीठा सोडा डाल दिया है। इससे हमारा अप्पे जो है बहुत ही फ्लफी बनेगा। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसको अप्पे सांचे में बनाएंगे। आप चाहें तो इसकी इडली भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी बनती है।
और बिना तेल के बन जाती है, तो वो भी बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो अब हम रख दिए हैं अप्पे का सांचा और इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा तेल डालेंगे। आप अपने आवश्यकता अनुसार जिस तरह से बनाना है, छोटा बड़ा उस तरह बना सकते हैं, जैसा आपका सांचा हो उस हिसाब से ये बनेगा। तो हमारा सांचा थो छोटा है तो हमने इसमें एक एक चम्मच डाल दिया है और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। एक तरफ जब ये अच्छी तरह से सख्त हो जाएगा तभी हम इसको पलटेंगे, नहीं तो ये टूट जाएगा, फिर इसका शेप ख़राब हो जाएगा। तो आप इसको फ्लेम कम कर दें और धीरे-धीरे एक तरफ इसको सख्त होने दें और जब ये अच्छी तरह से हो जाएगा एक तरफ तब आप इसको पलटें। तो हमने देखिए चाकू लिया है, उसको अच्छी तरह से हम साइड साइड से पहले छुड़ा देंगे और फिर हम इसको पलटेंगे। तो इसको हम जब पहले छुड़ा देते हैं तभी आसानी से पलट जाता है, नहीं तो ये टूट जाता है। तो देखिए अब हम किस तरह से इसको छुड़ा के पलट रहे हैं, इसी तरह से आप भी पलटिएगा। और अगर ये नरम हो, मुलायम हो तो आप इसी तरह से छोड़ दीजिए, तब तुरंत ना पलटें, क्योंकि अगर तुरंत आप पलटेंगे तो टूट जाएगा, फिर ये शेप इसका बिगड़ जाएगा। और अगर ये सख्त एक तरफ से हो गया है तो आप इसको पलट दें इसी तरह से। तो सारे को हम इसी तरह से पलट देंगे पहले, और जब ये दोनों तरफ अच्छी तरह से सिक जाएगा, गोल्डन हो जाएगा और ये पक जाएगा अच्छी तरह से, तब हम इसको निकाल लेंगे। तो इसको पकने में करीब दो से तीन मिनट लग जाते हैं, इससे ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। दो से तीन मिनट में ये बनके तैयार हो जाता है। तो सारे हमने देखिए पलट दिए हैं और अब इसको हम फ्लेम थोड़ा सा तेज़ करेंगे ताकि इधर से भी थोड़ा सा सिक जाए और उसके बाद फिर हम फ्लेम कम करके दोनों तरफ इसको पलट पलट के अच्छी तरह से सेक लेंगे। इससे क्या होगा कि जब ये अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से जब ये पक जाएगा तभी आप इसको इससे उतारें। तो अब ये पक चुका है, हमने एक बार दोबारा पलट दिया इसको, लेकिन ये हमारा रेडी हो चुका है। और अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और जो बाकी बचा हुआ है उसको हम इसमें फिर से दोबारा बनाएंगे। तो एक एक करके हम इसको चम्मच से निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसको दोबारा इसमें बनाना शुरू करेंगे। तो सारे को देखिए हमने पहले निकाल लिया है। अब फिर हम इसी में डालेंगे तेल और जो बचा हुआ बैटर है उसको भी हम इसी तरह से बना लेंगे।
तो अप्पे हमारा देखिए रेडी हो चुका है, इसको निकाल लेते हैं। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे इसी तरह के हेल्दी टेस्टी रेसिपी के साथ।